तो हे गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में बात करेंगे रेलवे शेयरों को लेकर। आप लोग देखोगे भी रेलवे स्टॉक्स आज हमें काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस करते हुए नजर आए हैं। हालांकि मार्केट में आप लोगों को कुछ खास तो तेजी भी नहीं बनी है और कुछ खास मार्केट नीचे भी नहीं गया, अभी फ्लैट रहा है ये ऐसा मान के चले। और ऐसे में आप लोग देखोगे भी मार्केट ऐसा है तो इस कंडीशन में स्टॉक्स कैसे रही हैं। स्मॉल कैप मिड कैप शेयरों में जमकर रैली बनी आज के दिन। और रही बात रेलवे स्टॉक्स की, तो रेलवे काउंटर बिल्कुल बुलिश रहा है अभी आज के दिन। आप लोग देखोगे BEML counter जो कंटेनर कॉर्पोरेशन है, Ircon इंटरनेशनल है 2.5% के करीब उछला है, IRCTC 1.5% के करीब, IRFC 2.5% के करीब, रेल विकास निगम लिमिटेड सबसे ज़्यादा तेजी बनी जो शेयर है वो रेल विकास निगम लिमिटेड 5% के करीब स्टॉक में तेजी रही है। और रेल विकास निगम लिमिटेड की एक टनल परियोजना भी जो है अभी स्टार्ट हो चुकी है, जिसको लेकर मैंने सुबह की वीडियो में आपको बता दिया था, दोपहर की वीडियो में सॉरी, जहां से स्टॉक में एक ज़बरदस्त इजाफा हमें देखने में स्टॉक के प्राइस में। ठीक, तो ये रैली जो बनी है वो कैसे और कहां तक देखने को मिल सकती है, इस वीडियो में चर्चा करेंगे। और आगे के कैसे रहेंगे भी रेल विकास निगम लिमिटेड के लेवल वगैरह। रेलटेल कॉर्पोरेशन और राइट्स लिमिटेड, इन शेयरों में भी आप लोग देखो 2-2% 1-1% के करीब तेजी। टेक्समैको रेल में भी तेजी। टीटागढ़ रेल सिस्टम आप लोग देखोगे थोड़ा बहुत डाउन रहा है क्योंकि पिछले वीक में चल पड़ा था भाई, 6-7% एक दिन में एक अच्छी ग्रोथ दिखाई थी स्टॉक ने। तो अब आप लोग देखोगे भी रेलवे के जो सभी स्टॉक है ऑलमोस्ट लगभग लगभग सभी शेयरों में 15-15, 20-20% के आसपास अपने 52 वीक हाई से करेक्शन में है ये स्टॉक। और यहाँ से आप लोग देखोगे बेस्ट मौके साबित हो सकते हैं IRFC, IRCTC, Ircon international, RVNL, ठीक है, इन शेयरों में बहुत अच्छे मौके। और राइट्स लिमिटेड और जो रेलटेल कॉर्पोरेशन है इनके अंदर भी। तो यहाँ से आप लोग देखोगे भी इन शेयरों में क्यों मौके बने हुए हैं, चलिए वो बताते हैं और उसके बाद डिस्कस कर लेंगे इसके जो रेल विकास निगम लिमिटेड है, IRCTC, IRFC और Ircon, इनके कैसे रहेंगे कल के लेवल वगैरह। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी रेल विकास निगम लिमिटेड ने, आपने देखा होगा भी जनवरी में एक हाई बनाया था जो कि 345 के आसपास हमें देखने को मिला था। और वहाँ से जो स्टॉक टूटा है ना भाई, वो आपके सामने है। ये स्टॉक ने जो हाई बनाया था वो 22 जनवरी के आसपास का था भाई, और एक ज़बरदस्त रैली स्टॉक ने दिखाई थी ऊपर में 345 की जो इम्प्रेसिव जो रैली है वो यहाँ पर देखने को मिली। लेकिन उसके बाद स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग है वो सब कुछ देखने को मिला। फिर प्रॉफिट बुकिंग के बाद आप लोग देखोगे रिजल्ट्स खराब आ गए, ठीक है, तो उसके बाद तो स्टॉक में एक अच्छा खासा फॉल बना भी नीचे में, और ये नीचे में स्टॉक आ गया था लगभग 225 के आसपास, 220 के आसपास। फिर वहाँ से आप लोगों ने काफ़ी टाइम तक कंसोलिडेट किया स्टॉक ने 220, 25 के आसपास, 230, 250 की रेंज में। और आप लोग देखोगे अभी के टाइम 3 महीने के बाद जो शेयर है वो फिर से एक अच्छी खासी रैली बनाते हुए नज़र आ रहा है। तो यहाँ से आप लोग देखोगे अगर ये स्टॉक इस लेवल को ब्रेक करके सस्टेन करता है, जो कि 278 रुपये 65 पैसे का लेवल है, यहाँ से आप लोग देखो ब्रेकआउट आता है, स्टॉक में ब्रेक करता है, तो उस कंडीशन में 294 का पहला टारगेट रहेगा और फिर स्टॉक के जो ऊपर में टारगेट रहेंगे 345, जो ये अभी पीछे इसने हाई बनाया था ना, इस लेवल को स्टॉक ब्रेक करते हुए नजर आ सकता है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा अभी अगले 3 से 6 महीने के लिए अपनी होल्डिंग यहाँ पर बनानी पड़ेगी और ये जो होल्डिंग अगले 3 से 6 महीने के लिए हमें रखनी पड़ेगी और उसके लिए जो सपोर्ट पे काम करेगा ना भाई, देखो रिजल्ट तक अगर आप लोग होल्ड करने के बारे में सोच रहे हो तो 252 का सपोर्ट है, ठीक है। और जिसको ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है स्टॉक के अंदर उसके लिए भी सपोर्ट बनेगा इसके अंदर लगभग लगभग ये वाला आप लोग देखोगे 267, तो 267 के सपोर्ट के साथ आप लोग यहाँ पर ट्राई कर सकते हो जिसको रिस्क नहीं लेना है, और जिसको रिजल्ट तक होल्ड करना है वो 252 के सपोर्ट पे काम करेगा। तो ये इसके लेवल रहेंगे। और बाकी देखो भाई खबरों के बेस पर स्टॉक में जब जब रैली बनती है प्रॉफिट बुकिंग के कारण फिर थोड़ा बहुत डाउन भी स्टॉक ऊपर से आता है, तो इसलिए यहाँ पर अगर प्रॉफिट बुकिंग आ गया तो स्टॉक में एक डीप आ सकता है, लेकिन वो डीप देखो भी जेन्युइन नहीं होगा। जब स्टॉक में ब्रेकआउट ये बन चुका है, आप लोग देखोगे 270 के आसपास का, 260 के आसपास का, और उसके बाद स्टॉक में जो अभी ऊपर में सस्टेन किया है, तो इस कंडीशन में चांस है इसके 294 और 300 रुपये तक के मूव आने के। और बाकी देखते हुए रिजल्ट डेट अब तक अनाउंस नहीं हुई है। चलिए अब आपको दिखाते हुए IRFC और RVNL। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे स्टॉक ने भी इसी टाइम पर हमें जो अभी जो टाइम था ना अभी 22 जनवरी के आसपास का, उस टाइम इसने भी अपना 52 वीक हाई क्रिएट किया था 192। सभी के सभी जो रेलवे स्टॉक्स हैं उन्होंने 22 जनवरी के दिन ही अपना जो मैक्सिमम हाई है, 52 वीक हाई है, Ircon, IRFC और RVNL, इन तीनों शेयरों ने बनाया था। उसके बाद इन शेयरों में एक ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिली, रिजल्ट्स वगैरह है, फिर मार्केट में भी फॉल मार्च में आते हुए नजर आया, तो बहुत सारे प्रहार इन शेयरों के ऊपर हुए। लेकिन अभी टाइम स्टॉक ने यहाँ पर ब्रेकआउट दिया था, ब्रेकआउट के बाद स्टॉक में तेजी बनी है फिर से, और ये तेजी आपको कहाँ तक देखने को मिल सकती है इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर यहाँ से स्टॉक में आता भी शॉर्ट टर्म में अगर आप लोग एंट्री के बारे में सोच रहे हो तो 149 या फिर 150 इस लेवल को ब्रेक करने के बाद सस्टेन करता है, तो उस कंडीशन में स्टॉक के चांस रहेंगे ऊपर में 164 तक के मूव आने के, और रिजल्ट अगर अच्छे आते हैं तो 180 तक के भी मूव स्टॉक में ऊपर में बन सकते हैं। तो शॉर्ट टर्म वाले ध्यान रखना भी लेवल जो नीचे में सपोर्ट रहेगा, इसका सपोर्ट पे अगर आपको काम करना है 137 का सपोर्ट रहेगा, यानी 10 रुपये नीचे में सपोर्ट और ऊपर में पहला टारगेट 164 का, तो ये इसके लेवल आ सकते हैं। बट 150 को ब्रेक करने के बाद ये माहौल बनेगा। अदरवाइज देखो भाई अगर सपोर्ट पे काम करना है तो ये लेवल्स हैं, और जिसको बिल्कुल आप लोग देखोगे भी एक वीक के लिए या फिर थोड़े टाइम के लिए होल्ड करना है, देखो उस कंडीशन में तो देखो भाई LC sorry जो लोअर क्या बोलते हैं भाई हमारा जो सपोर्ट है, जो SL हम लेके चलेंगे वो कटने का ज़्यादा चांस रहेगा। इसलिए मैं तो आपको यही कहूँगा कि नीचे में अगर रिस्क नहीं लेना ज़्यादा तो 137 का सपोर्ट ठीक है। ठीक है, तो चलिए अब जानते भी नेक्स्ट स्टॉक।
सेम आप लोगों ने भी Ircon में भी एक अच्छा खासा हमें जो ना भी एक ब्रेकआउट यहाँ पर आते हुए नजर आया ट्रेंड लाइन का, फिर उसके बाद स्टॉक में गिरावट बनी, यहाँ पर भी ट्रेंड लाइन के आसपास आया और ट्रेंड के आसपास आने के बाद स्टॉक में फिर से रिकवरी बनी है। तो सपोर्ट जो नीचे में रहेगा 214 का सपोर्ट है, अच्छा खासा सपोर्ट है, ठीक है, जिसको रिजल्ट तक होल्ड करना है, फिर रिजल्ट्स के लिए होल्ड करना है, उसके लिए नीचे में 214 रुपये का सपोर्ट ठीक है। और रही बात ऊपर में टारगेट की, तो भी ऊपर में जो टारगेट यहाँ से हमें देखने को मिल सकता है, अगर स्टॉक 226 के ऊपर में सस्टेन किए रहते हैं भी काफ़ी अच्छी बात है। तो पहला टारगेट रहेगा हमारा 232, सेकंड रहेगा 240 एंड थर्ड रहेगा 252। तो ये टारगेट आने की संभावना है स्टॉक में। और बाकी देखते भी क्या कुछ अपडेट रहती है। अगर कोई मार्केट में पैनिक सेलिंग बने तो उसके पीछे किसी का हाथ नहीं रहेगा अभी, वो तो आप भी नहीं डांट सकते, मैं भी नहीं डांट सकता। And thank you for watching the video.